साथियों नमस्कार, आज मैं आपके सामने एक बेहतरीन और नया केस लेके आया हूँ। अड़ेया या Ephemeral Fever के बारे में आपको पूरी जानकारी डिटेल से देने वाला हूँ। इसे ढाई दिन का बुखार भी कहते हैं। इस बीमारी के बारे में लोग बहुत कम जानते हैं और बहुत कम प्रैक्टिशनर इसके बारे में जानते हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो के द्वारा यह बताने वाला हूं कि ढाई दिन का बुखार पशुओं में कैसे होता है, इसका क्या कारण रहते हैं, क्या लक्षण देखने को मिलते हैं और इसका हमें क्या उपचार करना चाहिए। यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो के द्वारा मिलने वाली है। आप वीडियो को स्किप करके ना देखें, वीडियो को पूरा देखें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। यह गाय भैंस की एक बुखार की बीमारी है जिसमें पशु को एकाएक तेज बुखार हो जाता है, पशु हाँफने लगता है, पागुर करना बंद कर देता है और एक से अधिक पैर जाम हो जाते हैं। यह खासकर वर्षा ऋतु में होता है एवं बीमारी दो से तीन दिनों तक रहती है। इसे हम ढाई दिन का बुखार भी बोलते हैं। इस रोग का कारण मैं आपको बता देता हूँ। यह रोग एक फिल्ट्रेबल वायरस जिसे हम रिट्रो वायरस के द्वारा होता है। यह वायरस बुखार के समय रक्त एवं सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड्स में उपस्थित रहता है, जिसके कारण यह रोग हमें देखने को मिलता है। इस रोग के लक्षण मैं आपको बता देता हूँ। यह बछड़े, बछिया, पाड़ा पड़िया में कम प्रभावित होते हैं इस बीमारी से। विशेषकर जो जवान पशु रहते हैं उनमें ज़्यादातर देखने को मिलती है। रोग अधिकतर तीव्र रूप में होता है। पशु को एकाएक तेज बुखार आता है जो 105 से 106 डिग्री फ़ारेनहाइट तक चला जाता है। कभी-कभी सुबह कम हो जाता है, पशु खाना पीना कम कर देता है और पशु बिल्कुल कभी-कभी पतला दस्त भी देखने को मिलता है। पशुओं की हृदय की गति एकदम बढ़ जाती है। पशु के नाक से पानी जैसा स्राव देखने को मिलता है एवं आंखों में डिस्चार्ज आता रहता है। इसमें पशु सुस्त हो जाता है और जुगाली करना बिल्कुल बंद कर देता है। मुंह से लार आती है और पशु कांपता है, दांत किटकिटाता है और पशु हाँफता है। इसमें क्या रहता है, कभी-कभी पशु की जो मांसपेशियां रहती है वो जाम हो जाती है, पशु एक पैर से लंगड़ाने लगता है और कभी-कभी चारों पैर से लंगड़ाने लगता है। इसमें यह समस्या हमें देखने को मिलती है। यह समस्या एक साथ कई पशुओं को भी देखने को मिल जाती है। इसका संक्रमण तेज़ी से फैल जाता है और लगभग लगभग बहुत सारे पशु इस बीमारी से प्रभावित हो जाते हैं। इसे हम ढाई दिन का बुखार भी कहते हैं, जिसे पशु ढाई दिन तक इसमें बुखार देखने को मिलता है। यह लक्षण भी हमें इस बीमारी में देखने को मिलते हैं। पशु बिल्कुल कमज़ोर होता जाता है, दूध देने वाले पशुओं का दूध कम हो जाता है, उनका वजन कम होता जाता है और पशु इस बीमारी में दुर्बल होता जाता है। यह समस्या हमें देखने को मिलती है। इस बीमारी में पशु का सिर कांपता है, कंधे, गर्दन तथा पीठ पर सूजन हो सकती है। अगले दिन पशु में गंभीर स्वरूप होकर पशु जाम हो जाता है। पशु एक या अधिक पैरों से लंगड़ाने लगता है। ट्रीटमेंट के रूप में हम इसमें इंजेक्शन सीपीएम क्लोरफेरामाइन का जो इंजेक्शन आता है, यह हम 10 एम एल I am route से लगाएंगे। इसका इसमें बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। एंटी एलर्जी के एंटी हिस्टामिन इंजेक्शन है, यह हम 10 M L I M route से लगाएंगे। अगला इंजेक्शन हम इसमें दर्द के लिए निमुसुलाइड विथ पैरासीटामोल का जो इंजेक्शन आता है, यह हम 12 एम एल लगाएंगे। यह हमें शरीर के भार के हिसाब से लगाना है। हम पशु को इसमें 12 M L nimesulide plus paracetamol का जो इंजेक्शन आता है, यह हम 12 M L I M route से लगाएंगे। इसको हम बिल्कुल आराम से लगाएंगे। ऑयली बेस में होता है, इसमें पशु को बुखार होता है, उसको कम करने के लिए दर्द रहता है, सूजन रहती है, उसको कम करने के लिए हम इस इंजेक्शन का प्रयोग करेंगे। निमुसुलाइड पैरासीटामोल इंजेक्शन का दर्द और बुखार में बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके साथ में हम अगला इंजेक्शन डीसीआर ढाई ग्राम एंटीबायोटिक का प्रयोग करेंगे। डीसीआर हम आईएम रूट से लगाएंगे और बिल्कुल आराम से लगाएंगे। एंटीबायोटिक का इसमें बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा, इसलिए हम अगला इंजेक्शन एंटीबायोटिक के रूप में डीसीआर पेनिसिलिन ग्रुप का आता है, इसका चयन करेंगे और यह हम आईएम रूट से लगाएंगे। इस तरीके से हम यह इंजेक्शन लगाएंगे और अगला इंजेक्शन हम इसमें Belamyl B complex with liver extract का जो इंजेक्शन आता है यह लगाएंगे। इस तरीके से हम इन चारों इंजेक्शन का प्रयोग करेंगे और देखेंगे कि पशुओं को इस बीमारी में बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलता है। यदि यह बीमारी हमें देखने को मिले और यदि हम इसमें पशु को कोई भी औषधि या इंजेक्शन का यदि हम प्रयोग नहीं करते हैं तो इसमें पशु स्वतः ही तीन दिन में ठीक हो जाएगा। कहीं किसी तरह का हमें इलाज करने की ज़रूरत नहीं लगेगी और चमत्कारिक रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि अड़िया या Ephemeral Fever है तो पशु स्वतः ही इसमें ठीक हो जाएगा। कहीं किसी तरह की हमें दवाई पिलाने की और इंजेक्शन लगवाने की ज़रूरत नहीं लगेगी। साथियों, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।